दोस्तों, आज हम बात करेंगे देसी मांगुर मछली के पालन के बारे में कि कैसे आप इस मछली का पालन कम जगह में ज़्यादा मात्रा में कर सकते हैं। अगर आपके पास छोटा तालाब भी है तो भी आप देसी मांगुर मछली का पालन बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं और अगर आपके पास बड़ा तालाब है तो भी आप देसी मांगुर मछली का पालन कर सकते हैं। साथ ही साथ बताता चलूँ दोस्तों आपको कि देसी मांगुर मछली का पालन आप biofloc fish farming में भी कर सकते हैं और इसी इन्हीं सब मछलियों का biofloc fish farming में पालन करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियोस को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि मेरे नए नए वीडियोस के अपडेट आपको रेगुलर मिलता रहे। बात करें दोस्तों देसी मांगुर के पालन के फ़ायदे का, तो ये कम जगह पे आप इसकी फार्मिंग कर सकते हैं पहला। दूसरा, इसमें ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट कम होती है, अलग से कोई आपको पंप की आवश्यकता नहीं होती है अगर आप मिट्टी में करते हैं तब। जब एक लिमिट से ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा डेंसिटी बढ़ाएंगे, तो आप छोटे पंप का यूज़ करके जगह जगह स्टोन लगा के आप अपने तालाब में ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट को पूरी कर सकते हैं। क्योंकि जो देसी मांगुर है वो माउथ ब्रीडिंग फिश होती है, यानी ऊपर आके वो हवा में सांस ले लेता है। अगर उनको पानी में ऑक्सीजन की कमी होती है तो वो ऊपर आके सांस ले लेता है, इसलिए इसमें ऑक्सीजन घुलित ऑक्सीजन जो पानी में होता है कम भी है अगर आपके तालाब में तो भी इसको कोई दिक्कत नहीं होती है। और ये बहुत ही हार्ड फिश होता है, इसमें बीमारियाँ कम आती हैं। बात करें दोस्तों देसी मांगुर के पहले टॉपिक का कि देसी मांगुर की वैरायटी क्या होती है। जो आप ये वीडियोस देख पा रहे हैं पीछे, ये जो है दोस्तों ये हमारे ही semi biofloc पॉन्ड का है और इसमें हमने देसी मांगुर स्टॉक किया हुआ है। मांगुर मछली का दोस्तों दो वैरायटी है, एक देसी मांगुर है और एक जो है हाइब्रिड मांगुर है। देसी मांगुर और हाइब्रिड मांगुर में फ़र्क क्या है कि इनमें साइज़ का बहुत ज़्यादा अंतर होता है। देसी मांगुर आप मैक्सिमम जो है वो साल भर में आप डेढ़ सौ दो सौ ग्राम मैक्सिमम साइज़ गेन कर सकते हैं, जबकि वही चीज़ हाइब्रिड मांगुर की बात की जाए तो ये लगभग दो दो तीन तीन किलो पाँच पाँच किलो भी कई जगहों पर हो जाता है। ये फ़र्क है दोस्तों दोनों में। लेकिन जो हाइब्रिड मांगुर की बात करूँ दोस्तों तो वो हमारे इंडिया में बैन है और इसको बैन करने का क्या रीज़न है वो मैं किसी और वीडियोस में इस पर आपको डिटेल में बताने की कोशिश करूँगा। आज हमारा जो फोकस है वो देसी मांगुर पे है। तो जो हमारा दूसरा वैरायटी है देसी मांगुर, हम उसी पे बात करेंगे, केवल हाइब्रिड मांगुर और उन पे कोई हमारा फोकस नहीं रहेगा। तो क्योंकि दोनों में रेट का भी फ़र्क है दोस्तों। हमारा जो वीडियो बनाने का मकसद है वो हाई वैल्यू फिशेस को करने का। हाइब्रिड मांगुर को भी आप छोटे जगह पे कर सकते हैं क्योंकि उनको ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट कम होती है, लेकिन उसका वैल्यू बहुत कम है, वो 120 90 ऐसे ही उसका मार्केट है फंगेसियस की तरह। देसी मांगुर का जो मार्केट वैल्यू है वो छः सौ रुपये तक भी जाता है। कहीं कहीं केसेस में देखा गया है जो बड़े हैं वो 800 किलो तक का भी रेट हमें मिल जाता है। उसके बाद नेक्स्ट तो दूसरा टॉपिक आता है वो ये है कि हमें इसके लिए तालाब के कितने बड़े तालाब की रिक्वायरमेंट होती है। दोस्तों देसी मांगुर, अगर केवल आपको देसी मांगुर मछली का फार्मिंग करना है तो आपके पास 1000 स्क्वायर फीट 2000 स्क्वायर फीट का भी एरिया है तो आप बिल्कुल उसमें देसी मांगुर मछली का पालन कर सकते हैं।
मैक्सिमम दोस्तों इसके लिए आपके आप दस हज़ार पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट का ही एरिया चूज़ करिए, सेलेक्ट करिए। अगर आपके पास बड़ा तालाब है, मतलब बड़े जगह है आपके पास, तो आप उसमें छोटे छोटे तालाब बना लीजिए दस दस हज़ार पंद्रह पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट का, क्योंकि देसी मांगुर मछली जो है वो हार्वेस्ट करने के लिए हमें पानी को सुखाना होता है, या तालाब को पूरी तरह से सुखाने के बाद ही हम हंड्रेड परसेंट हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। तालाब के डिज़ाइन की बात करूँ दोस्तों, तो आपका तालाब का जो शेप है वो इस तरह से होना चाहिए, एक तरफ आके कहीं कॉर्नर पे उसमें ढलान होना चाहिए, ताकि जब पानी आप तालाब से खाली करें तो पूरा पानी एक तरफ आ जाए और मछलियाँ उसी के साथ साथ एक जगह पे इकट्ठा हो जाएं। बेहतर है कि आप पॉन्ड लाइनर वाले टैंक की तरह पे तालाब को बनाइए और उसमें एक आउटलेट सिस्टम लगाइए बीच में। तालाब आपका मिट्टी ही रहेगा, मिट्टी का ही तालाब रखिए, पॉन्ड लाइनर लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप उसमें बीच में आउटलेट सिस्टम और स्लोप देके इस तरह से आउटलेट सिस्टम बना दीजिए ताकि आपकी हार्वेस्टिंग हंड्रेड परसेंट हो सके। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तालाब को तैयार करने की विधि के बारे में, तो सीड स्टॉक करने से पहले लगभग 20 से 20 दिन या एक महीना पहले आपको अपने तालाब को तैयार कर लेना है, ताकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप अपने देसी मांगुर मछली के लिए फीड का प्रबंधन कर सकें। और जो देसी मांगुर मछली है वो नॉनवेज मछली होती है, एक तरह से नॉनवेज फीड खाना पसंद करता है, जैसे वो प्लांकेट खाना पसंद करता है, जो कुछ कीटाणु होते हैं पानी में उनको खाना पसंद करता है। तो ऐसे चीज़ों को आप पहले से अपने तालाब में डेवलप कर लेंगे तो आपके कमर्शियल फीड की रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी। मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा दोस्तों देसी मांगुर का, हमने जो अपने तालाब में प्रिपरेशन किया था वो लगभग एक महीने पहले किया था। और तालाब को तैयार करने के लिए आप पहले तालाब को खुदवाने के बाद उसमें सड़ा हुआ गोबर जो एक साल दो साल का है उसको आप पूरी तरह से उसमें डलवा दीजिए, उसको मिक्स करा दीजिए, खेत में पानी भर लीजिए। उसमें पानी भरने के बाद आप उसमें यूरिया को डालिए और 10 से 15 दिन वेट करिए। 15 दिन बाद आप उसमें फिर से गोबर का खाद और कुछ यूरिया मिलाइए। एक महीने बाद लगभग 20 से 25 दिन लगभग 20 से 25 दिन बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपके तालाब का पानी बिल्कुल ग्रीन हो गया है और उसमें अच्छे खासे मात्रा में नेचुरल फीड तैयार हो जाता है आपके fish farming के लिए। इस तरह से तालाब को तैयार करने के बाद आपको उसमें अपने सीड को स्टॉक करना है और सीड को स्टॉक करते ही आपको कमर्शियल फीड देने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि बच्चा छोटा होता है और वो आते ही उसमें इतनी मात्रा में पहले से ही आपने अपने तालाब में फीड इकट्ठा कर दिया है कि उसे बाहरी फीड की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है और लगभग एक से डेढ़ महीने तक वो उसी फीड को खाएगा। आप कमर्शियल फीड डालेंगे तो भी नहीं खाएगा, क्योंकि ये मेरा किया हुआ है। जब हमने अपने सीड को स्टॉक किया था तो हमने उसमें कमर्शियल फीड देने की कोशिश की, शुरुआत में वो बिल्कुल भी नहीं खाता था क्योंकि वो ऊपर ही नहीं आता है। पानी का पीएच दोस्तों सात से आठ के बीच में होना चाहिए, काफ़ी अच्छा माना जाता है किसी भी fish farming के लिए। तो पानी का पीएच आप सात से आठ रखिए, टीडीएस जो भी है तीन से चार सौ उसको मेंटेन करिए और टाइम टाइम पे आप इसमें चूना और नमक का यूज़ करते रहिए ताकि कोई भी डिसीज़ आपके फिशेज़ में ना लगने पाए। किसी भी एंटी फंगल यानी सिफेक्स जैसे मेडिसिन्स का यूज़ करके आप अपने पूरे कल्चर को अच्छे से रन करा सकते हैं। बात करें दोस्तों इसके स्टॉकिंग डेंसिटी की, तो अगर आपका तालाब 10 से पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट का है तो आप इसमें 15 से बीस हज़ार सीड स्टॉक कर सकते हैं।
और अगर आप ऐसे तालाब की बात करूं जो एक एकड़ दो एकड़ है, उसमें अगर आप करना चाहते हैं तो बड़ी मछलियों के साथ आप इसको स्टॉक करके 10 से, अगर आपने आईएमसी की सीड स्टॉक कर रखी है अपने तालाब में तो उसके साथ साथ आप इसे 10 से बीस हज़ार पीस इसमें स्टॉक कर सकते हैं, क्योंकि इसकी ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट कम होता है, इसलिए आप इसको अच्छे मात्रा में डाल सकते हैं आईएमसी के साथ। अगर केवल आप बड़े तालाब में एक एकड़ तालाब की बात करूं तो केवल देसी मांगुर को करना चाहते हैं तो उसमें आप लगभग पचास हज़ार बच्चा डाल सकते हैं। छोटे तालाब की बात करूं दोस्तों जो 1200 या 1500, 2000, 3000 स्क्वायर फीट है तो आप उसमें 2000 से 3000 बच्चा स्टॉक कर सकते हैं अगर आपके छोटे तालाब हैं तो, बिना ऑक्सीजन सिस्टम के। अगर आप उसमें आप ऑक्सीजन दे देंगे तो आपके लिए और अच्छा है, जो एक कुछ मोर्टेलिटी 10-5% की रहती है वो भी कम हो जाएगी। बात करूं दोस्तों सीड सिलेक्शन का, तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि आपको सीड सेलेक्ट करना आना चाहिए, क्योंकि अच्छा सीड ही अच्छा ग्रोथ करता है। और सीड सिलेक्शन आपको नए सीड का करना चाहिए। नए सीड से मतलब है दोस्तों कि जिसकी ब्रीडिंग अभी तुरंत हुई हो, नए सीजन में हुआ हो, जैसे मार्च के बाद यानी अप्रैल मई में और जून जुलाई में देसी मांगुर का ब्रीडिंग होता है, उस समय के सीड को आप सेलेक्ट करिए। वो छोटे साइज़ का ही सीड सेलेक्ट करिए, 2000-3000 लाइन का। जो बाद में जो ओल्ड स्टॉक किया हुआ सीड आप बिल्कुल भी सेलेक्ट मत करिए, वो आपकी फार्मिंग के लिए अच्छा नहीं होता है, क्योंकि उसमें फिर ग्रोथ का इशू आता है। इसके ड्यूरेशन की बात करूँ दोस्तों, फार्मिंग का ड्यूरेशन जो होता है लगभग साल भर होता है, क्योंकि जो इसकी हार्वेस्टिंग अच्छी अच्छा रेट जो मिलता है वो हमें 100 ग्राम प्लस के साइज पे हमें 600, 800, 400 प्लस ही मिलता है। 400 से ऊपर ही हमारा किसी भी मार्केट में हो 400 रुपये तक आपको मिलता है अगर आपका साइज़ 100 ग्राम प्लस हो गया है। अगर कुछ ऐसे सिटीज़ भी हैं जहां इसका 800-800 रुपये तक भी आपको प्राइस मिलता है। तो इसका एक साल का ड्यूरेशन होता है दोस्तों, और ये 100 से 150 ग्राम का साइज़ गेन करता है। दोस्तों हार्वेस्टिंग के समय आपको पानी तालाब सुखवाना होता है। पानी सुखवा के आप इसका हार्वेस्टिंग करेंगे और एक तरफ जहाँ पे हमने तालाब बनाने का जो तरीका है उस तरह से तालाब को बनाए हुए हैं तो आप हंड्रेड परसेंट या अस्सी नब्बे परसेंट अपनी हार्वेस्टिंग कर पाएंगे। लेकिन आप डायरेक्ट जाल चलाते हैं तो हो सकता है आप पूरी तरह से हार्वेस्टिंग ना कर पाएँ, क्योंकि ये फिर मछली जो है जैसे ही कोई इसको स्ट्रेस आता है ये तुरंत मिट्टी में घुस जाती है। बात करें दोस्तों इसके प्रॉफिट का, तो इसमें आपको लगभग हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होता है। यानी अगर एक किलो मछली तैयार करने में इसे तालाब में अगर आप इस विधि से करते हैं तो लगभग आपका दोस्तों डेढ़ से दो सौ रुपये मैक्सिमम है, डेढ़ सौ, सौ, डेढ़ सौ रुपये ही खर्च आता है और आपको हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट इसमें मिलता है। कम जगह में भी आप कम मात्रा कम जगह है तो आप दो ढाई सौ किलो प्रोडक्शन करके भी एक डेढ़ लाख रुपए अपने लिए एक साल में अर्न कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा इसमें आपको ध्यान भी रखने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यही था दोस्तों कि कैसे आप देसी मांगुर मछली का पालन कम जगह में करके या biofloc fish farming में करके अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं।